हमारे साथ हैं डॉक्तर अनिलगोईल सचिकित्सा पर्कोष्ट शय परभारी अनिल जी क्या केना चाहेंगे दिली सरकार स्कीम पर श्कीम लाई जा रही है रोजगार दे रही है आज कल काफी एड आ रहे हैं क्या किना चाहेंगे कि कितने यूबाओं को रोजगार मिल Red डाइज देखी आप इसकी स्टेस्थिक देखें की दिल्ली सरकार ने का कि आठ लाइक रॉजगार मिला है तुप किसी को आपोइट्मेंट डेलटर मिला है, क्या, यहां में देखना होगा, हम को जो इंफर्मेशन है, वो उनको कुछ एक वीडियो भीजे जाते हैं वीडियो पर का जाता है कि skill development करो तो किसी को भी नहीं मिला रोजगार ऐसा मेरा मानना है ऐसा एफ़ेक्ट है तो अगर किसी को रोजगार दे दिल्ली सरकार तो हम भी कहेंगे अच्छा काम कर रही है लेकिन कहां है रोजगार दि इस पर डिपेंड करेगा तो इस करें लोगों कितना पैसा मिला कितना देखिए जिस सारी बारिश में मैं पिछले 30 साल से यहां कृष्णारगर में रह रहा हूं हर बारिश में पहले थोड़ा सा बहुत जादे होता था अब थोड़ा कम होता है बड़ा सीधा सा कारण है सीवर से वो बंद हो गए है क्योंकि सीवर की कैपेसिटी जो सीवर प्रोड से कम है वो पाइप्स पुराने हो गए है उसके बाद जो पानी की पाइप्स है वो 25 साल पुरानी होगी जरजर हो गई है जो नालिया है जो रेन वाटर स्टॉर्म की नालिया है उसमें प्लास्टिक बढ़ा रहता है सफाई नहीं है तो लोगों को भी जागरूख होना पड पाने सीवर के हो या जल बोर्ड के हो उन पाइप्स को बदलने की जरूरत है क्योंकि जो सारे ओवर्फलो हो जाते है वो तो बारिश के अधरवाइस भी ओवर्फलो हो जाते है तो तीन महतपूर कान नहीं वाटर लॉगिंग के जो पानी आ रहा है वो पानी जो आक पर आ जाता है और पानी बिष्टा फूर्ट स्ट laquelle को पंप्स घचना पड़ता है वह पंप चीमि एक सारी में दूसरा वह मिए कि पानी जा रहा है वह भी गलत है लेकिन सीवर में जाने के लिए उनकी क्या सुई कम है तीसरा प्रावल थैं जो पानी की ईपस्ता वह खर रहे हैं कि वह नालीयों में प्लास्टिक ना डाले है उनको से नो तु प्लास्टिक करना होगा दब ही हम वाटर लॉग इंग से बच पाएंगे बरसात होती है गंदा पानी घरों में जाता है लोग पीते हैं क्या-क्या बीमारी बनती है उनसे थोड़ोग और यही अगर बीमारी किसी छोटे बच्चे को या बुजूर्ब को जो कॉंप्रोमाइज इम्म्यून सिस्टम है इनको डाइबिटीज है उनको और ज्यादा सीरियस इस्तिती में ला सकती हैं तो आप समझ सकते हैं कि को मालनों जॉन्डिस हो रही है तो वह एक महीने गया चाहिए वह बच्चा हो या बड़ा हो क्योंकि शुरू में तास दस बारे दिन पंद्रह दिन तो कम होगी जादे होगी फिर कम होगी फिर उसको कमजोरी उसकी ठीक होगी इस प्रकार से ना सिर्फ बीमारियों में पैसा लग रहा है भलकी वरकार सेंजों प्रोडेक्टिव सेंगें हो रही है या किसी को भी हो रही है तो वह ऑच जो इकनॉमी है कंट्री की उस पर भी असर डाल रही है तो इसलिए पानी जनित बिमारियां जो देश की एकनॉमी को भी अफेक्ट कर रहे हैं यह सब को जानना जरूरी है लोगों में डर खतम हो गया है बिल्कुल कैसे देखते हैं इसको क्या उनको रोड़ों पर आना चाहिए यह जरूरी काम हो जब भी निकले बहुत अच्छी आपने बात की जो दिल्ली में कोरोना का 600-700 केसी पर डे हो गया था पिछले वीक में 1200-1400 पहुंच गया यह बिल्कुल सिर्फ यह है कि आप इससे डरें नहीं यह तो बात ठीक है लेकि अलर्ट ना रहें यह बात गलत है आपको तीन चार सिद्धा सिद्धान्त अपनाने पड़ेंगे मास्क लगाए रखें थीन प्लाई ट्रपल प्लाई मास्क लगाएं दो गज की दूरी रखें हैं हैंड हाईजीन रखें गंदे हाते सावुन पानी से दो लें या 60% अलकोवल बेस सैनिटराइजर से हैं और एक रैस्पिरेटरी हाईज बगैर जरूरत अभी क्या आपने देखा होगा कुछ मार्केट खुले कुछ और जगा खुली तो वहाँ पर पता चला फिर से वही उतनी बीर नजर आने लगी तो ये तो आपको करना पड़ेगा और आपको कोरोना के साथ रहना जीना सीखना होगा ये अभी जाने वाला न आई है ना तो कोई effective medicine आई है कि इसको ठीक कर देगी सिर्फ दवाईयां हैं जो supportive treatment है experimental treatment है और आगर समस्जीवियर आपको निवोनिया हो गया तो आपको दिक्कत हो सकती है और ऊस तो केता हमने वैक्सिन टयार कर लिए क्या सज बात है ये क्या कुसी इसे लिजुए जो आप दिसम्बर तक दिल्ली में ये वैक्सीन आजाएगी पून से मास पहनना चाहिए आप सिर्फ थ्री प्लाई मास्क पहने हैं तीन लेयर मास्क को घर में कपड़े के बना सकते हैं कोछ कोई N95, N99 या खास तोर से जो फिल्टर जो लगा रहता है वो वाला मास्क पब्लिक के के आसपास में बाहर निकाल रहा है तो वो आपके लिए दिक्कत हो सकता है तो पहले तो आप थ्री प्लाई मास्क पहने नंबर वन कपड़े का पहने जो रिवाशेवल है तो आपकी कॉस्ट कम हो जाएगी दूसरा जो वैल वाला है या N95 वैल वाले मास्क है वो पब्लिक म ना पहने मैं देखता हूं कई लोग पहने तो उनको मना करें कि इसके उपर एक और मास्क लगा या रुमाल मादो क्योंकि उनके एक्सपिरेटरी वैल्व से जो रिस्पिरेशन या अपनी सास की हवा निकल रही है वो आसपास में इंफेक्शन पहला सकती है तीसरा जो N95 N99 ने मास्क है वो सिर्फ हेल्थ केर वर्कर्स के लिए है वह आपको पहनने की जरूरत नहीं है बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीर करने के लिए यह दर डॉक्टर अनिल कोईल बहुत अच्छी जानकारी दी इन्होंने माक्स के बारे में और सभी तत्थर बेबात की इन